हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है इंडियन Ordnance Factory की तरफ से। यहाँ पे बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी निकाला गया है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें आपको देखने को मिलेगा 200 प्लस पोस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, लार्ज स्केल में यहाँ पे हायरिंग होने वाला है। बिल्कुल Fresher कैंडिडेट Apply कर सकते हैं, ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। अगर आप इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, कहीं से भी बिलोंग करते हैं, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे आपका कोई एग्जाम नहीं होने वाला, आपको एक रुपया भी पे नहीं करना। फॉर्म फीस यहाँ पे जीरो रुपये रखी गई है, तो आप ज़रूर से ज़रूर Apply करिए मेरे भाई। आपके जो भी मार्क्स बने हैं डिप्लोमा के अंदर, बी बी टेक के अंदर, उसी के बेस पे आपके यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको दी गई है, Apply ज़रूर करना। फॉर्म को कैसे Apply करना है सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे वीडियो के अंदर। बस वीडियो को आपको पूरा देखना है बिना स्किप किए। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक ही नहीं किया मेरे भाई, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। जब भी आप वीडियो को लाइक करते हैं तो हमको मोटिवेशन मिलता है ऐसी बेहतरीन वीडियो बनाने का, और ये वीडियो ऑटोमेटिकली उन लोगों तक पहुँच जाता है जो कि एलिजिबल रहने वाला है। तो यहाँ पे आपका जो लाइक का टारगेट रहेगा 500 प्लस आपको लाइक करवा देना है मेरे भाई। इतना आप हमें प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं, वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करिए, कंजूसी मत करिए। और कमेंट बॉक्स में अपनी ब्रांच और अपने ट्रेड को जरूर से मेंशन कर देना, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट आपकी जो भी ब्रांच है और जो भी ट्रेड है उससे रिलेवेंट आपको देखने को मिले। और डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दिया है Telegram चैनल का, व्हाट्सएप ग्रुप का, लिंक्डइन का, इंस्टाग्राम का, फेसबुक ग्रुप का, ये सारे लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। यहाँ पे आपको प्रीमियम जॉब अपडेट दिया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। तो ज्वाइन जरूर से कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का Notification सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे Apply कैसे करना उस प्रोसेस के बारे में। प्रोसेस बड़ा ही सिंपल सा रहने वाला है। जो जो स्टेप्स आपको बता रहा हूँ उन स्टेप्स को आपको फॉलो करना है, डायरेक्टली आप Apply कर सकते हैं। Apply लिंक, पीडीएफ लिंक, सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, Telegram चैनल पे मिल जाएंगे, दोनों पे देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटी निकाली गई है वो निकाली गई है हैवी व्हीकल फैक्ट्री की तरफ से। यहाँ पे आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी निकाली गई है। बेसिकली ये जो काम करता है ये इंडियन Ordnance Factory के अंडर ये वर्क करता है। अब Ordnance factory मतलब कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं आर्मी के अंदर जो भी व्हीकल्स रहते हैं, हैवी व्हीकल्स रहते हैं, उनको यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग का काम होता है। लाइक तोप हो गया और भी बहुत सारे व्हीकल्स रहते हैं, उनका मैन्युफैक्चरिंग का यहाँ पे काम रहने वाला है। और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर ये काम करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर ये वर्क करता है। तो यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगी वो आपके लिए आ रही है अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम। अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं अप्रेंटिसशिप में और इंटर्नशिप में। देखिए इंटर्नशिप क्या होती है कि जब आप बी बी टेक या डिप्लोमा या फिर I T कर रहे होते हैं तब आप करते हैं, और अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम क्या होता है जब आपका कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आप करते हैं। मतलब कि अगर आपका कंप्लीट हुआ है 2020 में, 19 में या फिर 21 के अंदर कंप्लीट हुआ है आपका बी बी टेक, आपका डिप्लोमा, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। समझ में आया यहाँ पे। और ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम रहेगा आपका एक साल का ट्रेनिंग प्रोग्राम रहेगा और बहुत सारी जगह अप्रेंटिसशिप को एज एक्सपीरियंस काउंट किया जाता है, तो आप ज़रूर से अप्लाई करें। खाली बैठने से अच्छा है कि यहाँ पे अप्रेंटिसशिप करें और आपको स्टाइपेंड भी अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम निकल निकाला गया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए, सिविल इंजीनियरिंग के लिए। और बहुत सारे बच्चे डिमांड करते रहते हैं कि सर ऑटोमोबाइल के लिए कुछ लेके आइए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए भी दस वैकेंसी निकाली गई है। बेसिकली यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगी एक सौ चार अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगी। नौ हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से आपके यहाँ पे स्टाइपेंड रहने वाला है और ये एक साल तक आपका ट्रेनिंग प्रोग्राम रहेगा। ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पे टेक्नीशियन की डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप के बारे में। तो यहाँ पे ब्रांचेस सेम रहेगी, डिसिप्लिन आप देख सकते हैं mechanical, electrical and electronics, computer science engineering, civil engineering, automobile engineering रहेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिवाइड किया गया है, मैं इसको आप देख सकते हैं अपने accordingly. Total number of opportunity एक सौ दस है यहाँ पे और आप देख सकते हैं आठ हज़ार रुपये पर महीने के हिसाब से आपको स्टाइपेंड देखने को मिलेगा। टोटल एक साल का आपके यहाँ पे मतलब कि बारह महीने का आपके यहाँ पे जो रहेगा। ठीक है, बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो यहाँ पे आपने जो किया है, बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में। फुल टाइम आपका होना चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी से कर रखा है अप्लाई कर सकते हैं। टेक्नीशियन में आप देख सकते हैं डिप्लोमा आपने फुल टाइम किया होना चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो जो आपका एज लिमिट रहता है वो अठारह साल से लेके ट्वेंटी सेवन ईयर तक रहता है। ठीक है, डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए भी और बी बी टेक के लिए भी। और एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ पे बिल्कुल देखने को मिलेगा। ओबीसी कैटेगरी को तीन साल का एज रिलैक्सेशन देखने को मिलता है, जो एससी एसटी कैटेगरी से है उनको यहाँ पे पाँच साल का एज रिलैक्सेशन देखने को मिलता है। और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को दस साल का मिलता है फॉर ए जनरल कैंडिडेट। बाकी आप तीन साल और पाँच साल जोड़ सकते हैं, उसके अंदर पंद्रह साल का आपको एस सी एस टी जो पीडब्ल्यूडी में आते हैं उनको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बात कर लेते हैं और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग आपका एक साल का रहेगा। ठीक है, अगर आपने पहले कभी ट्रेनिंग कर रखी है, अप्रेंटिसशिप कर रखा है, तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। यहाँ पे उन्होंने साफ साफ मेंशन कर दिया है। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसा आते रहते हैं कमेंट में कि सर मैंने पहले अप्रेंटिसशिप कर रखा है तो क्या मैं एलिजिबल रहूँगा? नहीं, एक बारी में एक बार ही आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप दस जगह अप्लाई कर सको, नहीं अप्लाई कर सकते। अगर आपने अप्रेंटिसशिप कर रखा है तो आप नहीं एलिजिबल रहेंगे, आपने कर लिया है। ठीक है, वैसे आप अप्लाई तो बहुत सारी जगह कर सकते हो, लेकिन अगर आपने अप्रेंटिसशिप कर रखा है तो आप एलिजिबल नहीं रहेंगे। तो यहाँ पे सारी चीज़ें दे रखी है। सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या रहेगा, आपका जो अप्रेंटिसशिप सिलेक्शन प्रोसेस रहता है उसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। उससे पहले आपका यहाँ पे मेरिट लिस्ट बनती है, जो भी आपने मार्क्स गेन किए डिप्लोमा के अंदर, बी बी टेक के अंदर, जो भी अपने मार्क्स गेन किए उसके बेस पे ही आपका सिलेक्शन आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और बात कर लेते हैं यहाँ पे पूरा का पूरा बता रखा है कैसे आपको अप्लाई करना है। M H R D next portal पे जाके आपको डायरेक्टली रजिस्टर कर लेना है और यहाँ पे इन्होंने साफ साफ चीज़ें मेंशन की गई है। मैं आपको डायरेक्टली इसका लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, डायरेक्टली आप इसको पढ़ के अच्छे से अप्लाई कर लेना। और यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी चीज़ें मेंशन की है। बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। देखिए इंपॉर्टेंट डेट बहुत ज़रूरी है पता होना। यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाला है दस छः दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो चुका है। इसका लास्ट डेट रहेगा पच्चीस है दो हज़ार बाईस, मतलब कि टोटल पंद्रह दिन आपको दिए गए हैं। और इसका यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। और शॉर्ट लिस्टेड जो आएगी लिस्ट आएगी, शॉर्ट लिस्टेड लिस्ट आएगी, उसका आएगा बारह सात दो हज़ार बाईस को। और जो वेरिफिकेशन आपका डॉक्यूमेंट होगा उन्नीस सात दो हज़ार बाईस से लेकर बीस सात दो हज़ार बाईस के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। पूरा का पूरा शेड्यूलिंग यहाँ पे इन्होंने अनाउंस कर दिया, तो आप इसको अच्छे से देख लेना। बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, एक साल खाली गंवाने से अच्छा है यहाँ पे आप अप्रेंटिसशिप कर ले, आप एक्सपीरियंस गेन कर ले। फ्यूचर में अगर कहीं पे यहाँ पे वैकेंसी निकलती है तो जो अप्रेंटिसशिप आपने किया है वो एज एक्सपीरियंस काउंट हो जाएगा। और, और इंडियन Ordnance Factory का जो यहाँ पे रिक्रूटमेंट है जल्दी आपको यहाँ पे जारी किया जाएगा। बहुत अच्छी रिक्रूटमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी for a diploma candidate, ITI candidate. तो यहाँ पे ज़रूर Apply करिएगा, मैं तो कहता हूँ Apply ज़रूर करिएगा। फ्री का ये फॉर्म आपको देखने को मिलेगा। अगर कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपका भाई आपका इंस्टेंट रिप्लाई कर देगा। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए बना सके। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।